हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं उस परिस्थिति के बारे में जहां पर आपने शादी के वक्त अपनी पत्नी को उपहार में काफ़ी सारे गहने या फिर gift वगैरह दिए हैं और होता भी है शादी के दौरान आपके माता-पिता के द्वारा या और रिलेटिव के द्वारा भी जो पत्नी होती है उसको कुछ गहने और आभूषण दिए जाते हैं, आपके द्वारा भी दिए जाते हैं और जो लड़की के पेरेंट्स होते हैं उसके द्वारा भी दिए जाते हैं। अब बात सारी ये आती है कि जब मामले में डिस्प्यूट्स हो जाते हैं तो पति ये सोचता है कि अब मुझे इसका सामान लौटाना पड़ेगा, क्योंकि वो उसे क्लेम करती है। जब वुमेन सेल में कंप्लेंट करती है तो बोलती है मेरा सारा सामान इन्होंने रख लिया है। तो उसके मन में एक प्रश्न होता है कि ठीक है चलो मैं इसका सामान लौटा भी देता हूं, लेकिन क्या जो सामान हमने खुद दिया था वो भी हमको लौटाना पड़ेगा? ये प्रश्न भी उसके मन में होता है। तो दोस्तों यहां पर अभी एक रिसेंट दिल्ली हाई कोर्ट का जजमेंट आया है और दोस्तों आपको इससे काफी कुछ सीखने को मिलेगा। आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कर लें, क्योंकि दोस्तों इससे हर रोज आपके लिए नए-नए वीडियो लाने की मोटिवेशन हमको मिलती है। देखिए दोस्तों, इस मामले में दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है। दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि पत्नी की इजाजत के बगैर उसको मिला हुआ gift या आभूषण जो कोई भी हो आप उसको ले जा नहीं सकते, पति उसको ले नहीं सकता। अगर लेना है तो पहले उसकी permission लेनी पड़ेगी। यानी सीधी सी बात हो गई कि जो gift आपने भी दिए हैं, चाहे आपके रिलेटिव ने दिए हैं, चाहे आपके माता-पिता ने दिए हैं, वो सब भी पत्नी की निजी संपत्ति है, उसका stridhan है और वो भी आपको लौटाना पड़ेगा। अब दोस्तों इस मामले में क्या था कि पत्नी का कथन था कि पति ने उसकी jewellery या सामान वगैरह जो है, गहने उपहार वगैरह, वो उसकी बिना इजाजत के ले लिए और इस कथन से जो पति था उसके ऊपर एक एफआईआर दर्ज हो गई थी चोरी के मामले में 380 ipc में, और दिल्ली हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया कि जो पति है वो इस तरह से उसका सामान नहीं ले सकता उसके बिना permission के। तो यानी कुल मिला के बात ये हो गई कि यदि पत्नी को कुछ भी उपहार दिए गए हैं, गहने दिए गए हैं, कुछ भी उसके पास है, चाहे आपने दिए, चाहे उसके माता-पिता ने दिए, चाहे आपके रिलेटिव ने दिए, वो सब उसकी निजी संपत्ति है, उसका stridhan है और डिस्प्यूट के बाद यदि आप उसे लौटाएंगे तो आपको वो भी लौटाने पड़ेंगे। और वो जो गहने संपत्ति आभूषण है यदि आप ये समझ के ले लेते हैं कि तो हमने ही इसको दिए थे तो भी वो गलत है, और ऐसे मामले में कोर्ट ने माना कि आप इसको ऐसे नहीं ले सकते हैं। तो दोस्तों ये आज का सिनेरियो है, हमें पता होना बहुत जरूरी है कि किस प्रकार से कोर्ट्स डिसीजन लेती हैं ऐसे मामलों में यदि आप मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स को फेस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.